साथियों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो कुछ और क्वेश्चंस को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं DBT JRF के। तो जैसा कि यहाँ पे एक मैचिंग का क्वेश्चन है, इम्यूनोलॉजी का क्वेश्चन है। थोड़ा सा मैं कहूँगा कि अगर आप जानते थे तो ठीक है, नहीं जानते थे तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, बट फिर भी पढ़ाया हुआ क्वेश्चन था। अगर आप डिटेल इम्यूनोलॉजी पढ़ेंगे तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे। अब यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आपको इंटरल्यूकिन और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर और ये सारी चीजें आपको दी गई हैं। तो बस आपको यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को पकड़ के आपको आंसर करना था। जैसा कि आपको अगर टीएनएफ अल्फा जो होता है ये आपका मेजरी क्या होता है, बेसिकली आपके इन्फ्लामेशन को क्या करता है, इंड्यूस करता है, और ये आपके तरीके का प्रो इन्फ्लामेटरी साइटोकाइन होता है। तो अगर मैं इसको ट्रेस करने जाऊंगा तो यहाँ पे मुझे सी का सेकंड ऑप्शन में मेरे को दिख रहा है कि major mediator of the inflammation stimulate macrophage and cytokine का प्रोडक्शन करेगा। तो सी का मेरे को सेकंड ऑप्शन एक ही ऑप्शन में रखा है, तो यानी कि जो इसका राइट आंसर बनेगा वो आपका चौथा बन जाएगा। और बाकी चीजों को आप देख लीजिएगा, तो उसी हिसाब से आप इस पर्टिकुलर चीजों को लर्न भी कर लीजिएगा इस चार्ट को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक वीडियो जब मैंने जेएनयू के समय मैंने एक question paper डिस्कस किया था और इम्यूनोलॉजी की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि मैंने इसको नहीं पढ़ाया था। बट फिर भी मैं कहूंगा कि पर्टिकुलर इस क्वेश्चन, इसके अलावा भी आपको अच्छे क्वेश्चंस वहां पे मिल रहे थे, तो अगर आपने इसको छोड़ा है तो ठीक है, कोई बात नहीं। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा है इम्यूनोलॉजी का, which of the following fragment of an antibody molecule will give you rise to identify the presence of specific epitope in the biological sample. बस डिफरेंट डिफरेंट टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल किया है, तो यानी कि सिंपल सी कहानी है कि एंटी की एंटीबॉडी जो है उसका कौन सा फ्रेगमेंट आप लेंगे अगर आपको एंटीजन से रिएक्शन कराना है, क्योंकि एंटीजन के पास मेरे क्या है, एपिटोप है, ठीक है। तो यानी कि मुझे अगर एंटीबॉडी का पार्ट लेना होगा तो यानी कि हम क्या लेंगे, वेरिएबल रीजन ही तो होता था। एंटीबॉडी क्या था, वाई शेप्ड था, तो जो आपका वेरिएबल था लर्न कराया था विलेन से, तो वेरिएबल रीजन ही तो आपका बाइंड करता था। तो यानी कि मुझे कौन सा फ्रेगमेंट चाहिए होगा, एफवी फ्रेगमेंट मुझे चाहिए होगा। तो यानी कि ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आपको करना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैचिंग का क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन से आपको ये शिक्षा मिलती है कि अगर आपको याद होगा और जाके मिला लीजिएगा, अगर आपने जो अभी आपका तेरह तारीख को पेपर हुआ था उसके पहले मैंने आपसे, आप सभी लोगों से मैंने नीट का पेपर सॉल्व कराया था, ठीक है। नीट का पेपर सॉल्व क्यों कराया था वो आपको पता चल जाएगा कि ऐसा ही matching question, ditto question NEET में पूछा गया है। और हालांकि कुछ ऐसा भी नहीं कि आप नीट नहीं सॉल्व करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, बट मैं बता रहा हूं कि ओवरऑल कैसे आप ट्रेस कर सकते हैं कि एनटीए पेपर बना रहा है, तो आपको ये सारी चीजें बेसिक्स आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे कि एस फेज में क्या होता है, आपका डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, मिला दीजिए, कहीं पर आपको दिख रहा है सेकंड ऑप्शन में दिख रहा है DNA of the parent cell आपके रेप्लिकेट होंगे। जी not phase आपका क्विसेंट फेज होता है, मिला दीजिए, तो यानी कि ए का दूसरा हो जाएगा और डी का मेरा पहला ऑप्शन होगा। तो यानी कि ये मेरे को दो ऑप्शंस में देखने को मिल रहा है, रिमेनिंग आपका कैंसिल हो गया। बाकी एम फेज में क्या होगा, माइटोसिस होगी या मियोसिस होगी, यानी कि आपकी डॉटर सेल्स का फॉर्मेशन होगा। सी का फोर्थ से मिला देना है, आंसर आपका बनेगा। जी टू फेज में आपका प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। तो आगे से इस पर्टिकुलर चार्ट को तोड़कर लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में, हो सकता है नेक्स्ट टाइम आपसे डिटेल में पूछ ले कि किस फेज में आपका प्रोटीन की सिंथेसिस होती है, तो कम से कम आपको याद रहेगा कि वो मेरे जी टू फेज में होता है।
इसी तरीके से आपको मैंने जब एग्रीकल्चर वाला पेपर आने वाला था और मैंने बोला था कि बेसिक क्लासिफिकेशन जरूर पढ़ लीजिएगा, वहां से क्वेश्चंस आपके लिए पूछे जाएंगे, और वही चीज यहाँ पे भी पूछा गया है। हालांकि थोड़ा सा अगर आप मिलाएंगे तो जैसे आपका जिलीडियम, ये आपको मैंने पढ़ाया था, ग्रासिलीरिया वगैरह होते हैं आपके रेड एल्गी के लिए होते हैं, ठीक है। अगार वगैरह पढ़ाते समय इसका नाम आया था, तो बी को आपको सेकंड से मिलाना है, हालांकि दो ऑप्शन में आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा फ्यूकस आपका ब्राउन एल्गी होता है, ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब आप एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि पिछली बार आपसे पूछा था कि फ्यूकस वगैरह जो होते हैं ये आपके एक सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड होते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन आपका आया था डीबीटी 2022 में, तो वो आपका ब्राउन एल्गी था। सिंपल सा आपको सीधे ट्रेस कर देना है, तो यानी कि ए का ए पहला ही ऑप्शन में रखा हुआ है, तो कुछ करना ही नहीं है। इसके बाद क्लोरेला जो होता है ये आपका ग्रीन एल्गी होता है, और साइनोफाइसी, साइनो साइनोबैक्टीरिया पढ़ते हो, साइनोबैक्टीरिया का कुछ आ रहा है तो यानी कि साइनोबैक्टीरिया यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी, तो डी का फोर्थ ऑप्शन। अगर आप उतना भी नहीं जानते थे, अगर आप केवल साइनोफाइसी को भी ट्रेस करेंगे तो भी आप इस ऑप्शन को ट्रेस कर सकते थे, यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी। तो यानी कि ये भी आपका बोनस क्वेश्चन मैं कहूंगा, डेफिनेटली आपको सॉल्व करना था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मैं कहूंगा शानदार क्वेश्चन है, बस आप लोग को बेवकूफ बनाया है इस क्वेश्चन में। कह रहा है कि which of the following structure is not seen in the cell of the angiosperm. अब आप सोचेंगे यार ये एंजियोस्पर्म की बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है बाबू, not found in the cells of the angiosperm. Angiosperm क्या है आखिर, प्लांट है ना, तो बस आपको ये देखना है कि प्लांट में आपको कौन चीज नहीं देखने को मिलता है। तो प्लांट में पेरोक्सिसोम तो मिलता था ना, तभी तो आपकी सी टू साइकिल चल रही थी, फोटो रेस्पिरेशन। माइटोकॉन्ड्रिया प्लांट में है तभी तो एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है। गाल्जी कॉम्प्लेक्स जो होता है ये आपके जाके सेल साइकिल में इन्वॉल्व होता है तभी तो हो रहा है। लेकिन सेंट्रियोल जो होता है ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर आपको एनिमल्स में देखने को मिलता है। अगर आप दुनियादारी नहीं जानते, केवल एनिमल और प्लांट सेल में अगर आप डिफ्रेंसिएशन करना जानते हैं तो यही कहानी होती है कि एनिमल प्लांट सेल में सेंट्रियोल नहीं होता है जो कि एनिमल सेल्स में होता है, और इसी के वाइस वर्सा या अपोजिट कह लीजिए कि प्लांट सेल में आपकी सेल वॉल होती है जो कि एनिमल सेल्स में नहीं होती है। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन मैं कहूंगा, और इस लेवल पे आके मेरी भी इतनी उम्मीद है कि आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन तो नहीं पूछ लिया जाएगा, तो थोड़ा सा घुमाया था और आपको ऐसे क्वेश्चंस आपको करने चाहिए थे। इसके बाद ये क्वेश्चन मेरा पढ़ाया हुआ हाई लेवल का क्वेश्चन है, लेलिंजर का क्वेश्चन यहाँ से उठाया है जो कि आपके फ्रेट टेक्निक से पूछा था। मैंने बोला था कि टेक्निक टूल्स टेक्निक का जितना मेरे लेक्चर अवेलेबल है देख कर जाइएगा। तो जो आपकी फ्रेट फ्रीक्वेंसी होती है वो आपके इनवर्स प्रोपोर्शनल होती है sixth power of the donor और एक्सेप्टर इफिशियंसी जो होती है। तो यहाँ पे देख लीजिए, आपको शायद थर्ड ऑप्शन में लिखा हुआ मिल रहा है कि इफिशियंसी ऑफ द फ्रेट जो होती है वो inverse proportional to the sixth power of the distance between donor and acceptor. जाके देख लीजिएगा, मेरे लेक्चर में आपको अवेलेबल मिलेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये भी मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, जहां पे आपसे बहुत सारी चीजें मैंने आपको एसआरपी काइनेज पढ़ाया था।
एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कैसे प्रोटीन का ट्रांसलोकेशन होता है, तो जब आप वहां पढ़ते हैं तो वहां पे आपका एसआरपी आता है, जिसको बेसिकली हम राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स कहते हैं, जिसके पास एक सिग्नल पेप्टाइड होता है। तो इसको मिला दीजिए बी का पहला ऑप्शन से, तो कहीं पर मिल रहा है, एक ही ऑप्शन में रखा है, ऑप्शन हो गया। बाकी और जानना चाहें तो correct disulphide bond formation protein folding में बताया है, प्रोटीन डाइसल्फाइड आइसोमरेज होता है, chaperone in the endoplasmic reticulum में आपका बिप होता है, ठीक है। इसके अलावा जो आपका lipid anchor protein attached with the membrane, ये आपका जीपीआई एंकर है, जो कि मैंने आपको पढ़ाया है। तो बाकी कुछ नहीं था, बोनस क्वेश्चन था, डेफिनेटली आपको करना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा है शटल वेक्टर के बारे में, और इसका जिक्र एग्रोबैक्टीरियम के समय आया था, और ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। बेसिकली शटल वेक्टर आपने पीवाईक्यूज, ये आपका शायद, अ, 2020 के पीवाईक्यूज में आया है डीबीटी के, तो वहां से क्वेश्चन उठाया है। शटल वेक्टर क्या होते हैं, तो शटल वेक्टर ऐसे वेक्टर होते हैं जो दो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में रेप्लिकेशन या मतलब, अ, करने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। तो यानी कि shuttle vector can be use in the two different host organism, बिल्कुल सही बात है, ट्रू हो गया। A shuttle vector contain only one origin of replication, गलत बात, अगर एक ही ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होगा तो दो ऑर्गेनिज्म में कैसे वो रेप्लिकेट करेगा। तो यहाँ पे दो रेप्लिकेशन, दो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होते हैं, तो यानी कि ए जो होगा वो आपका ट्रू होगा और आर जो होगा वो आपका फॉल्स होगा। तो ये जो क्वेश्चन आईडी है 22069, इसका थर्ड ऑप्शन जो होगा वो इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हालांकि एस्पार्टेम के बारे में मैंने जिक्र किया था, इसके मैकेनिस्टिक की तरफ नहीं गया था, बट हाँ फिर भी आपको किसी बुक में आपको मिल जाएगा अगर आपने पढ़ा होगा, बट ठीक है, किया तो किया, नहीं किया गलत भी कर दिया तो भी मैं थोड़ा सा आपको, अ, कह दूंगा कि चलो ठीक है। हालांकि एस्पार्टेम होता क्या है, ये आपका एक आर्टिफिशियल स्वीटनर होता है, बेसिकली याद रखिएगा ये आपका डाईपेप्टाइड होता है जो एस्पार्टिक एसिड और फेनाइल एलानिन का बना होता है। नेक्स्ट टाइम हो सकता है पूछ ले। इसके अलावा एक्चुअली में इसको बनाते किससे है, तो यहाँ पे जो एंजाइम यूज किया जाता है वो आपका थर्मोलाइसिन किया जाता है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन मैचिंग पढ़ाया है, डेफिनेटली पढ़ाया है। ब्रासिनोस्टेरॉइड मैंने आपको जो था लास्ट में, मैंने जब आपको सारे प्लांट हार्मोन्स पढ़ाए थे वहां पे मैंने आपको ब्रासिनोस्टेरॉइड पढ़ाया था, और उसमें यही कहानी थी कि ये आपका जो होता है ये आपका स्टेरॉइड का डेरिवेटिव है, और जब आप स्टेरॉइड की कहानी पर जाएंगे तो आप कोलेस्ट्रॉल तक पहुंचेंगे, कोलेस्ट्रॉल की बायोसिंथेसिस में आपको स्क्वालिन देखने को मिलेगा। तो डी का आपको सेकंड से मिला देना है। बाकी इस क्वेश्चन में भी कुछ बच्चों को कंफ्यूजन है, बट कोई दिक्कत नहीं है। जो भी यहाँ पे रिमेनिंग ऑप्शन है, जैसे जिब्रेलिन जो है वो आपका आइसोपेंटेनाइल डाइफॉस्फेट का डेरिवेटिव होता है, साइटोकाइनिन आपके ग्रेनाइल ग्रेनाइल के बने होते हैं, तो यहाँ तक आपको कोई समस्या नहीं होगी, बड़े बुक में आप देखोगे आराम से आपको मिल जाएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्क्वालिन को थोड़े ना आप किसी और से लगा दोगे, जो आपका स्टेरॉइड है उसके लिए आपका स्क्वालिन ही होगा। तो जो मोस्ट करेक्ट ऑप्शन आपका बनेगा वो आपका 2213 का जो आपका ऑप्शन आईडी बनेगा, ये आपका थर्ड ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। डी का सेकंड से मिलाना है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे एक ही ऑप्शन में यहाँ पे रखा हुआ मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बोल चलते हैं, जहां पे आपको रेप्लिकेशन मैंने लास्ट में पढ़ाया था और यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट किया है, बट एक ऑप्शन आप ट्रेस करेंगे आपको मिल जाएगा। डीएनए गायरेज मैंने आपको पढ़ाया था कि आपका जो टोपो आइसोमरेज होता है उसको मैं प्रोकैरियोटिक के केस में गायरेज बोलता हूँ, ठीक है। तो गायरेज क्या करता है और टोपो आइसोमरेज जो करेगा वो आपका टॉर्जनल स्ट्रेन को रिलाइव करेगा, तो यानी कि डी का मेरा फोर्थ ऑप्शन होगा, एक ही ऑप्शन में रखा है, बाकी मिला के याद कर लीजिएगा।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, बट अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि equine embryo collection is commonly perform on day seven to eight because, मतलब कुल मिला के मतलब जो आपका एम्ब्रियो का कलेक्शन है वो हम सातवें से आठवें दिन पे क्यों कर रहे हैं, तो इसमें डिफरेंट ऑप्शन थे कि the embryo has separated from the placenta, the embryo has crossed all the development stage. तो कुल मिला के हम सातवें से आठवें दिन में इसलिए करते हैं क्योंकि उस समय तक आपका ब्लास्टुला बन जाता है और आप आसानी से उसको रिकवर कर सकते हैं। और जब भी मैंने आपको ये पढ़ाया भी था जहां पे हमने कुछ आपका प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल्स, हाँ प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल्स की कहानी जब हमने पढ़ी थी तो वहां पे एक क्वेश्चन भी आपका आता था कि अगर आपको अर्ली एम्ब्रियो का आइसोलेशन करना है तो कौन सा स्टेज आपका प्रिफर होगा, तो वो आपका ब्लास्टुला स्टेज जो होता है वो आपका प्रिफर होता है। तो इसलिए जो इसका राइट आंसर बनेगा वो आपका थर्ड ऑप्शन बनेगा। बाकी ठीक है, अगर आपने किया तो अच्छी बात, नहीं किया तो कोई बात नहीं, बाकी यहाँ पे कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। इसके बाद रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का जो क्वेश्चन है वहां पे आपसे पूछा गया है कि palindromic sequence are DNA sequence that are the same when each strand of DNA is read in the same direction में जब उनको रीड करते हैं। तो अभी मैंने आपको डालडा वाली स्टोरी बताई, ट्रू है। Palindromic sequence serve as a recognition site for many type second endonuclease, तो ये भी बात सही है। ये भी मैंने आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में बताया था कि जो आपका रेस्ट्रिक्शन एंजाइम होता है वो आपका टाइप सेकंड ही मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है। तो यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट मेरे ट्रू हो जाएंगे, ये हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी मैं कहूंगा आपका बोनस क्वेश्चन है, the following structure feature about a DNA के लिए क्या इनकरेक्ट है। तो ए डीएनए जो है यहाँ पे पहले ऑप्शन में लिखा है the DNA is arrange in the left handed double helix, गलत बात भैया, लेफ्ट हैंडेड जो होता है वो आपका केवल जेड डीएनए होता है। मैंने आपको बताया था कि इसकी जो यूनिट होती है वो आपकी डाई न्यूक्लियोटाइड होती है, बस इतना याद रखना है, जिग जैग जैसा होता है। तो पहला ही ऑप्शन जो है वो यहाँ पे गलत है, बाकी सही है, याद कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कौन से स्टेज को माइटोसिस में कॉल्चिनिन जो होता है वो ब्लॉक करता है। तो कॉल्चिनिन जो होता है ये आपका मेटाफेज का इनहिबिटर होता है और कॉल्चिनिन बेसिकली आपके माइक्रोट्यूब्यूल्स वगैरह के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होता है, डिटेल में जाके पढ़ेंगे तो मिल जाएगा। तो माइटोफेज मतलब मेटाफेज का इनहिबिटर होता है कॉल्चिनिन, सिंपल सा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन था और इस तरीके से मैंने आपको रटाया था कि कोई भी एंजाइम जब मैं आपको बार-बार बताता था कि उसको डीएनए पॉलीमरेज है तो उसको बोलना सीखो, DNA dependent DNA polymerase, RNA polymerase है उसको डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, समझ रहे हो। तो जो आपका टीलोमरेज होता है ये बेसिकली आपका एक तरीके का रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है, ठीक है। और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो होगा वो आपका क्या करेगा भैया, वो आपका आरएनए से डीएनए का फॉर्मेशन करेगा। तो जब आरएनए से डीएनए का फॉर्मेशन करेगा तो मैं इसको क्या कहूंगा, आरएनए डिपेंडेंट, क्योंकि आरएनए का टेम्पलेट पड़ रहा है और डीएनए के सिंथेसिस कर रहा है, तो आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज होगा, जो कि एक ऑप्शन में आपको रखा हुआ मिलेगा। इसके बाद ये भी आपका टीआई प्लाज्मिड मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन था, डेफिनेटली करना चाहिए। एक आपका को इंटीग्रेट वेक्टर है, यूज्ड किया जाता है तो transfer clone gene into which one of the following. तो को इंटीग्रेशन वेक्टर आपको बाइनरी वेक्टर और को इंटीग्रेट कहाँ पढ़े थे, एग्रोबैक्टीरियम में पढ़े थे। और एग्रोबैक्टीरियम का यूज हम किसमें ट्रांसफर करने के लिए करते हैं, प्लांट में करते हैं। बस सिंपल सा आंसर है, प्लांट लगा के आगे बढ़ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मॉलिक्यूलर से है, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछा है, सीपीजी आइसलैंड के बारे में ये क्वेश्चन पूछते हैं, हाईलाइटेड हॉटस्पॉट टॉपिक था इनका। तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि CpG island are the sequence present in the eukaryotic DNA.
सही बात है, बिल्कुल सही बात है। और promoter region of many express gene in eukaryote are generally enriched in the CpG island. तो ये दोनों ही ऑप्शन ट्रू हो जाएंगे, दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो आपका ट्रू हो जाएगा। क्वेश्चन आईडी आपकी 22066 और राइट आंसर आपका पहला बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से क्वेश्चन है, रिकॉम मतलब इम्यूनोलॉजी का। देखते जाइए कितने क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं। अब इसको आप कैसे ट्रेस कर सकते थे? Which of the following autoimmune disorder involve can, uh, involves an attack of intestinal tissue that lead to destruction of gut epithelia and poor absorption of the food? तो यानी कि कुल मिला के एपिथेलिया की बात कर रही है। अब आपको सारे डिजीज के बारे में पता होना चाहिए था। जैसे आपका रूमेटॉइड अर्थराइटिस जो होता है ये बेसिकली आपका ज्वाइंट डिसऑर्डर कह सकते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है, जहां पे आप कह सकते नहीं थे कि ये आपका ज्वाइंट वाले में आपने पढ़ा होगा एक तरीके का अर्थराइटिस है, तो यहाँ पे गट एपिथेलिया का कोई मतलब ही नहीं है, तो ये आपका कैंसिल हो गया। ग्रेव डिजीज जो होता है ये आपके कह सकते हैं कि आपके थायराइड एक्सो मतलब हाइपरथायराइडिज्म कंडीशन में आपका ग्रेव डिजीज होता है, तो ये भी आपका नहीं बनेगा, जिसमें आपका ग्रेव डिजीज जो है कि आपका डिफरेंट फिनोमिना होता है। इसके बाद ल्यूपस एरिथ्रोमेटस, ये आपका एसएलई होता है, जहां पे आपके डीएनए वगैरह का डीनेचर मतलब डीएनए में दिक्कत आती है, तो ये एक ऑप्शन ही आपका बचेगा जो आपका क्रोन्स डिजीज होगा, वो इसका राइट आंसर बनेगा। तो हालांकि अच्छा क्वेश्चन मैं कहूंगा, क्योंकि इतना तो आपको बनता है कि आप, अ, डिफरेंट ऑटो इम्यून डिसऑर्डर को याद रखिए, उनमें क्या कमियां आती हैं, ताकि उसको आप ट्रेस कर सके, ठीक है। तो ये ऑप्शन हो गया। इसके बाद आपसे एक और क्वेश्चन बहुत बढ़िया पूछा है कि ह्यूमन, ह्यूमन का जीनोम है जिसके पास 25,000 जीन है, but the number of protein जो है वो लगभग 2,50,000 है, तो इसके पीछे क्या कारण है? तो सिंपल सा कारण है भैया, स्प्लाइसिंग होती है, अल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग एंड आपका पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे प्रोटीन्स के मॉडिफिकेशन हो जाते हैं आफ्टर ट्रांसलेशन, ठीक है। और उसके अलावा अल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग, जैसे फॉर एग्जांपल आपने इम्यूनोलॉजी भी मैंने आपको पढ़ाया था, जहां पे इम्यूनोग्लोबुलिन्स आपके डिफरेंट डिफरेंट बन रहे थे, तो एक ही तो आपकी डीएनए था, लेकिन उससे क्या हो रहा था, डिफरेंट डिफरेंट इम्यूनोग्लोबुलिन, कभी मन किया तो हमने आईजीजी बना लिया, कभी मन किया तो हमने आईजीएम बना लिया, कभी मन किया तो हमने आईजीए बना लिया। तो ये क्या हो रहा था, ये आपका अल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग था। हालांकि एक दो ऑप्शंस में दिया था, बट प्रोटीन फोल्डिंग का इससे कोई रिलेशन नहीं होता है, तो इसका मोस्ट करेक्ट ऑप्शन आपका बनेगा वो आपका पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप कह सकते हैं कि आपका ये इम्यूनोलॉजी से क्वेश्चन है कि may survive without the need of the immunosuppression. तो कहने का मतलब है कि आपको कोई एक मतलब ट्रांस-, ट्रांसफर करना है या कोई ऐसे ऑर्गन को आपको ट्रांसफर करना है जिसमें आपको इम्यूनोसप्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब कोई भी आपको दवा नहीं देना है। और इम्यूनोसप्रेशन की जो दवा है वो ऑलरेडी हमने बहुत बार डिस्कस किया है, साइक्लोस्पोरिन, आगे से याद रखिएगा साइक्लोस्पोरिन ए दिया जाता है। तो इसमें जो आपने पढ़ा होगा, जब आपने कभी अगर दैनिक जीवन में भी आपने देखा होगा कि नेत्रदान जो होता है वो आसानी के साथ हो जाता है, ठीक है। तो आंखों का दान क्यों हो जाता है, क्योंकि जो आपकी नेत्र में जो आपकी कॉर्निया होती है, कॉर्निया में ब्लड वेसल्स नहीं होती हैं, ठीक है। तो कॉर्निया में लैक ब्लड वेसल्स याद रखिएगा, कॉर्निया में जब ब्लड वेसल्स नहीं होती हैं तो वहां पे कोई भी आपकी इम्यून सेल्स नहीं होती है। तो जब आपकी वहां पे इम्यून सेल्स नहीं होगी तो मुझे वहां पे ट्रांसप्लांट करने के लिए मुझे दिक्कत नहीं आएगी। तो जो आपका कॉर्निया का ग्राफ्ट होगा उसके लिए मुझे कोई भी मतलब इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग की देने की आवश्यकता नहीं है। बाकी क्रिस्पर कैस नाइन जो कि आपका बहुत ही हाईफाई आज की टेक्निक है और बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा है कि हम इसको किस लिए यूज कर सकते हैं, तो ये आपका जीन एडिटिंग के लिए यूज किया जाता है। इसके बाद ये क्वेश्चन पे बच्चों का क्वेरी आ रहा है कि सर इसके रिगार्डिंग बताइए कि क्या यहाँ पे एचआईवी के केस में इन्होंने गलत दिया है, तो यहाँ पे आंसर उन्होंने सही दिया है। अब इसको समझिए कैसे दिया है। Which one of the following laboratory test would be best to determine the number of C D four positive cells in the blood of a patient infected with H I V. तो सबसे पहली बात एचआईवी के लिए जो मैंने आपको बताया था एलाइजा करते हैं, एलाइजा में इनडायरेक्ट एलाइजा करते हैं, हालांकि यहाँ पे ऑप्शंस आपको नहीं दिया गया है। और उसके अलावा जो कंफर्मेटिव टेस्ट होता है वो आपका वेस्टर्न होता है। तो दो बातें तो आपको याद ही थी बट यहाँ पे नहीं दिया है। तो पहली बात, अगर आप एचआईवी के केस में जा रहे हैं जहां पे आपके सी डी फोर एचआईवी में क्या हो रहा था, आपकी हेल्पर सेल्स जो हो रही थी वो कम हो रही थी, यानी कि आपकी तरीके की टी सेल्स कम हो रही थी। जब टी सेल्स कम हो रही है तो ये आपकी एडाप्टिव इम्यूनिटी का पार्ट है, तो यानी कि एग्लूटिनेशन, या आप कह सकते हैं एग्लूटिनेशन क्या होता है, जब आप ब्लड ग्रुप वगैरह का, आ, मतलब इम-, अ, जो एंटीजन एंटीबॉडी में आप कराते हैं रिएक्शन उसी में तो होता है। तो ये यहाँ पे ऑप्शन नहीं बैठेगा। कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन आपने इनेट इम्यूनिटी में देखा होगा जहां पे आईजीजी मॉलिक्यूल का उसके ऊपर लगा दिया जाता था, तो यहाँ पे बी सेल्स की स्टोरी ही नहीं है, तो ये दोनों ही ऑप्शन आपके कैंसिल हो जाएंगे। और number of the C D four positive cells आपको केवल देखना है एचआईवी इन्फेक्टेड सेल्स में। तो हम यहाँ पे फ्लो साइटोमेट्री करेंगे, इसका लेक्चर मेरा अवेलेबल है जहां पे आप डिफरेंट कोऑर्डिनेट बनाते हैं। तो अगर आप पर्टिकुलर किसी सेल्स की पॉपुलेशन को देखना चाहते हैं तो आप फ्लो साइटोमेट्री से देखेंगे। अब बच्चों का प्रश्न है कि सर एलिस्पॉट क्यों नहीं करेंगे, तो एलिस्पॉट बेटा करते हैं, कर सकते हैं, बट यहाँ पे उन्होंने कहा है कि number of the C D four positive cells को इन्होंने केवल देखना है। एलिस्पॉट में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर सेल, यही सी डी फोर कौन सा इंटरल्यूकिन सिक्रीट कर रही है। सपोज अगर मैं एग्जांपल लेता हूं, अगर यही सी डी फोर अगर इंटरफेरॉन गामा सिक्रीट कर रही है, अगर मुझे उसको देखना होगा तब मैं एलिस्पॉट करूंगा। लेकिन अगर मुझे number of the C D four positive cells देखनी है तब मैं क्या करूंगा, फ्लो साइटोमेट्री करूंगा, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर बनेगा। बाकी मेरे हिसाब से तो इस क्वेश्चन को चैलेंज करने का नहीं है, बाकी कोई बड़ा प्राइस भी नहीं है। अगर आपको लगता है कि मेरे भाई एक क्वेश्चन से मेरी मेरिट डिसाइड होने वाली है तो मेरा सजेशन रहेगा दो सौ रुपए तो आप पिज्जा खा के भी खत्म कर देते हैं, उसमें में पिज्जा भी नहीं आता है, ठीक है। तो आप चैलेंज वैलेंज कर लीजिएगा और आपको लगेगा कि मेरा एकदम मार्जिनल नंबर पे आ रहे हैं और एक पर्टिकुलर क्वेश्चन अगर हिट कर गया तो मेरा जो होगा वो मेरिट बन जाएगी या मैं क्वालिफाई हो जाऊंगा, ठीक है। बट मेरे हिसाब से क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर आपका निकल कर आएगा वो आपका फ्लो साइटोमेट्री होगा, थर्ड ऑप्शन।
इसके बाद एक क्वेश्चन आपका थोड़ा सा घुमाया है, रेप्लिकेशन इतना डिटेल में मैंने नहीं कवर किया था, बट मैं समझा देता हूं कि formation of a pre replicative complexes का फॉर्मेशन होता है जो renders the cell component for replication an event called as. मतलब ये एक तरीके का क्या होता है कि लाइसेंसिंग एक प्रोसेस होता है कि डीएनए का रेप्लिकेशन आपने पढ़ा होगा, चाहे माइटोसिस हो मियोसिस हो कुछ भी हो, लेकिन जो रेप्लिकेशन होता है वो केवल एक बार होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो आपके जो उनके लिए प्रोटीन्स चाहिए होते हैं, जो आप पढ़ेंगे जाके कुछ आपकी प्रोटीन्स होती हैं उनको उसी समय डिग्रेड कर दिया जाता है और वही प्रोटीन एक तरीके का लाइसेंसिंग का काम करती है कि वो प्रोटीन जो होंगी या वो पर्टिकुलर चीजें जो होंगी वो अब डीएनए के रेप्लिकेशन में जाएंगी। तो बहुत ही मैं कहूंगा अच्छा था, मतलब रिमेनिंग ऑप्शंस में उतना दम नहीं है, proof reading, nick translation, polymerization, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो आपका लाइसेंसिंग बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है इस क्वेश्चन में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका transfer of the tissue between genetically identical twins like twins में हम इसको क्या कहते हैं, तो ये आपका सिंजेनिक ग्राफ्ट होता है। बहुत सारे ये टेक्नोलॉजी होती है, हालांकि जीनो तो नहीं होगा क्योंकि वो डिफरेंट स्पीसीज में करते हैं तब होता है, एलो में जब हम डिफरेंट पॉपुलेशन में करते हैं तो होता है, और ऑटो में क्या होता है कि अगर हम म-, मतलब सेम में कर देते हैं तब उसको हम ऑटो कहते हैं, लेकिन अगर आप आइडेंटिकल ट्विंस में अगर आप जा रहे हैं तो हम उसको सिंजेनिक कहेंगे, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन था, ऑफ, अ, मतलब मैंने इसको पढ़ाया है तो ये भी क्वेश्चन आपका करने वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ऑटोइम्यून डिसऑर्डर से पूछा है, myasthenia gravis is a primarily cause due to. तो जो आपको मैंने लास्ट में एक वीडियो भी प्रोवाइड कराया था जहां पे हमने कुछ मेरे वीडियो का टाइटल भी था some important topics for biology exam, वहां पे हमने क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। तो वहां पे माइस्थीनिया ग्रेविस जो होता है ये बेसिकली आपका एक तरीके का कह सकते हैं कि ये आपका ऑटोइम्यून डिसऑर्डर ही के क्लास में आता है। और ये आपका इसमें क्या होती है, हालांकि ओवरऑल रिलेशन तो मसल्स वगैरह से होता है, ठीक है, बट होता क्या है कि इसमें जो आपकी नर्व, अ, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में एसिटिलकोलिन जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। और न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे एसिटिलकोलिन पाया जाता है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। तो होता क्या है कि एसिटिलकोलिन जो होता है यहाँ पे डिग्रेड हो जाता है, मतलब जो एसिटिलकोलिन के रिसेप्टर्स होते हैं, कोलिजेनिक रिसेप्टर होते हैं, वो खराब हो जाता है, जिससे क्या होता है कि नर्व इंपल्स मतलब न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे जब एसिटिलकोलिन नहीं आएगा तो मसल कॉन्ट्रैक्शन इनिशिएट नहीं होता है। तो ये जो डिजीज होती है ये आपकी माइस्थीनिया ग्रेविस होती है। तो हालांकि जो बच्चे यहाँ पे कुछ कंफ्यूज है कि defect in the antigenic receptor, तो गलत बात है, आप यहाँ पे देख लीजिए ये क्यूबे का डायग्राम है, ऑटो इम्यून डिजीज का मैंने लगा दिया है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और ये डिजीज के नाम याद रखिएगा, और इसमें आपको माइस्थीनिया ग्रेविस मिल जाएगा और यहाँ पे लिखा है एसिटिलकोलिन रिसेप्टर, ठीक है। तो भैया जब एसिटिलकोलिन का रिसेप्टर है तो जाके गूगल पे भी सर्च कर लेना, डिटेल में पढ़ोगे तो कोलिनजेनिक, ठीक है, नाम से ही कोलिन है तो यहाँ से भी जोड़ोगे तब भी आपको यही ऑप्शन मिलेगा। तो इसका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। बाकी हाँ, डिजनरेशन ऑफ मसल्स तो नहीं कहेंगे, बट हाँ मसल्स से रिलेटेड डिसऑर्डर है, बोन से रिलेटेड डिसऑर्डर आप कह सकते हैं, मसल कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड, बट वो इसका राइट आंसर नहीं बनेगा और ये क्वेश्चन डेफिनेटली करना चाहिए था। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट तरफ बढ़ते हैं।
कौन सा पूछा गया है कि which one of the following is the neurodegenerative disorder, तो ये आपका मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया, हचिनसन होता है। बाकी सार्कोमा एक तरीके का कैंसर है जो कि सार्कोमा आपने पढ़ा होगा, मीजोडर्मल ओरिजिन के लिए होता है। ऑस्टियोपोरोसिस जो आपका बोन मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, और हेपेटाइटिस जो होता है वो लीवर्स वगैरह के लिए है। तो बचा ही क्या, हचिनसन बना, इसको आपको लगाना चाहिए था। फिर आपसे पूछा गया है कौन सा आपका प्रोटो ऑन्कोजीन है, तो प्रोटो ऑन्कोजीन जो होते हैं are a type of tumour suppressor, गलत बात भाई। दे स्टॉल कैंसर प्रोग्रेशन, भाई कैंसर प्रोग्रेशन को क्यों इंस्टॉल करेंगे। They can become oncogene, ये बात सही है कि जो आपके प्रोटो ऑन्कोजीन है अगर इसमें कोई म्यूटेशन कर दिया जाए तो ये आपके ऑन्कोजीन में कन्वर्ट हो जाएंगे, बस यही इसका आंसर बनेगा। डेफिनेटली क्वेश्चन आपको करना चाहिए। इसके अलावा पूछा है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, anti malarial drug such as a primaquine जो है वो believe to act by cause, cause करता है oxidative stress to the parasite. ये ड्रग हम नहीं देंगे इंडिविजुअल को जिसमें किसकी डिफिशियंसी होगी, तो यानी कि जिसमें ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज की डिफिशियंसी होगी। असल में इस क्वेश्चन का लेना देना कैसे आता है कि जब आप, अ, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे पढ़ते हैं, ठीक है, वहां पे फिर आप ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो होता है वहां पे आपका ग्लूटाथियोन वगैरह की स्टोरी आती है, और कहीं ना कहीं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज जो होता है वो उसको बनाने और बिगाड़ने का काम करता है। तो अगर आपकी बॉडी में ये पर्टिकुलर एंजाइम नहीं है तो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस ठीक से क्रिएट नहीं होगा, या जो मतलब कुल मिला के ओवरऑल स्टोरी जो बनेगी वो ये बनेगी, और रिमेनिंग ऑप्शंस में कोई दम नहीं है, तो जो इसका मोस्ट करेक्ट ऑप्शन आपको बनेगा, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि ट्रेस करना भी इतना मुश्किल, इतना मुश्किल नहीं था क्योंकि ऑप्शंस इन्होंने उतने दमदार सेट नहीं किए हैं, ठीक है। तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज जो होगा वो इसका राइट आंसर होगा, आगे से याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मैं कहूंगा, ठीक है, इसमें भी ज्यादा दम नहीं है, दो रीजन दिए गए हैं। A base substitution in a DNA does not always result in the mutant phenotype, बिल्कुल सही बात है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कुछ डिजीजेस ऐसी होती हैं जहां पे बेस का सब्स्टिट्यूशन हुआ लेकिन आपके डीजनरेसी ऑफ द कोडॉन की वजह से क्या हुआ कि आपके जो प्रोटीन बनाया वो एक ही बना। मान लो कि सपोज that U A, सब ये तो स्टॉप कोडॉन हो जाएगा, मान लो कि ए जी जी है और एक मैंने ए जी ए ले लिया, हालांकि यहाँ पे म्यूटेशन हुआ जी से ए हुआ, लेकिन मान लो कि दोनों ही एक्स अमाइनो एसिड को कोड कर रहे हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। तो वही रीजन क्या बताया है, some base substitution in the codon do not change the encoded amino acid, जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट ट्रू है और आर जो है यानी कि जो रीजन है वो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो जेनेटिक कोडॉन को पढ़ाते समय मैंने इसको एक्सप्लेन किया था, वहीं से क्वेश्चन ये आपका ड्राइव हुआ है। इसके बाद जिब्रेलिक एसिड पाथवे मैंने आपको पढ़ा दिया था, वहां से ये क्वेश्चन आप ट्रेस कर सकते थे। ऑक्सिन जिब्रेलिन जाके देख लीजिएगा और पीवाईक्यूज भी सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो जिब्रेलिक एसिड पाथवे का जो इनहिबिटर होता है वो आपका डेला होता है। तो डेला जो है वो आपका निगेटिव रेगुलेटर आपका ग्रोथ है, ये आपका ट्रू है। मुझे करेक्ट स्टेटमेंट पहचानने हैं। तो पहला ऑप्शन यानी कि ए सभी में दे रहा है, ये मेरा कैंसिल हो गया। इसके बाद जो मुझे यहाँ पे और देखना है कि proteasomal degradation of DELA is required for the growth of the plant. Obvious सी बात है, अगर ये निगेटिव रेगुलेटर है तो मुझे इसको डिग्रेड करना होगा, तो यानी कि मुझे ई चाहिए, तो ई मेरा यहाँ पे नहीं है, ये मेरा कैंसिल हो गया। अब मुझे देखना है अ, क्या बोलते हैं, सी तो दोनों में दिया है, बी और डी में मुझे यहाँ पे थोड़ा सा देखना होगा। तो यहाँ पर जो बेसिकली आपका होता है कि DELA is a ubiquitinated only after G D one perceive G A, मतलब कुल मिला के जब आपका जिब्रेलिक एसिड का सिग्नलिंग जिब्रेलिक एसिड आपके आके बाइंड करेगा, जो कि आपका रिसेप्टर जो है वो आपका जी डी वन है, तभी ये चीजें एक्टिव होगी। तो यानी कि ये प्रोसेस जो होगा वो आपका ट्रू हो जाएगा। तो यानी कि जो राइट आंसर आपका बनेगा वो आपका क्या बनेगा, ए सी डी एंड ई, ठीक है। थर्ड ऑप्शन जो होगा वो इसका राइट आंसर बनेगा। तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन आपको करना चाहिए था। इसके बाद एक क्वेश्चन आपका और पूछा है, which of the following protein will have a signal peptide. किसके पास सिग्नल पेप्टाइड होता है? हालांकि इस क्वेश्चन में मुझे ऐसा लगता है, पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा इसको और खुलकर ये बता सकते थे कि आखिर ये पूछना क्या चाह रहे हैं, बट फिर भी ऑप्शंस को ट्रेस करोगे तो हीमोग्लोबिन में ऐसा कुछ नहीं होता है। बेसिकली वो ऑक्सीजन सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है। मायोग्लोबिन आपके मसल्स में देखने को मिलता है। लेग हीमोग्लोबिन जो है वो आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन में था। बेसिकली आपका आईजीजी जो होते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन जो होते हैं, उनके पास सिग्नल पेप्टाइड्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत हाई लेवल की चीज है, थोड़ा सा डिटेल में जाके जब आप पढ़ेंगे तब आपको मिलेगा, बट फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप इसको ट्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक कहानी आपका हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम आगे बढ़ते हैं, ये भी क्वेश्चन जाके देख लीजिएगा। हालांकि कोशिश मेरी रहेगी कि इन सब चीजों को सॉर्ट आउट करने के बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा जहां पे मेरे क्वेश्चंस पढ़ाए हुए बताए हुए आए हैं, उसको मैं एक जगह पे लेकर आऊंगा। वहां पे मैंने ये भी जिक्र किया था कि कौन सी ऐसी टेक्निक है जो लार्ज डीएनए फ्रेगमेंट के लिए हम यूज करते हैं, तो उसमें हम पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो होता है वो यूज करते हैं। और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं चार पांच साल के क्वेश्चन अगर आपने C S I R, D B T, I C M R के लगाए हैं तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी के बी से ऊपर के लिए जब मुझे करना होगा तो मैं क्या करूंगा, पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करूंगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी मैं कहूंगा कि आपको मैचिंग से ही चेंज कर, चेंज करना, ट्रैक करना था। अब इसमें जेल फिल्ट्रेशन क्या होगा, जेल का जो फॉर्मेशन होता है वो जेल फिल्ट्रेशन में जब हम करते हैं वो एज आपको मॉलिक्यूलर साइज के आधार पे वो सेपरेट करता है। तो डी का सेकंड मिला दीजिए, एक ही ऑप्शन में रखा है, ठीक है। इसके बाद एक आपका क्वेश्चन है जो कि यहाँ पे मैं कहूंगा कि ठीक है, अगर आपने किया तो किया, नहीं किया तो बट याद रखिएगा, क्योंकि आप लोग सोचते हैं ना कि रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी से क्वेश्चन नहीं आएगा, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से क्वेश्चन नहीं आएगा। एक वीडियो मेरा ऑलरेडी पड़ा हुआ है इसीलिए, ठीक है, क्योंकि आपके जहन में होगा कि ये क्वेश्चन केवल आईसीएमआर पूछेगा, ऐसा नहीं है। ये क्वेश्चन आपका डीबीटी भी पूछेगा, सीएसआईआर भी हो सकता है कल को पूछे। तो which of the following is a drug for choice of STD caused by chlamydia. Chlamydia एक आपका बैक्टीरिया होता है, तो इसके लिए मैं कौन सा ड्रग दूंगा, तो ये आपका बेसिकली आपका एजिथ्रोमाइसिन दिया जाता है। बाकी लर्न करने वाली चीजें हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, किया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो कोई बात नहीं। इसके बाद which one of the following is not consider as a secondary messenger, cell signalling जाके पढ़िएगा, वहां पे मैंने पढ़ाया है। साइक्लिक एएमपी आपका होता है, कैल्शियम होता है, आईपी थ्री होता है, लेकिन एटीपी आपका जो होता है वो सेकेंडरी मैसेंजर नहीं होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ये कि थोड़ा सा मैं कहूंगा कि इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है, घुमाया है बट सॉल्व करते हैं कि many bacteria produce an extracellular capsule composed of a network of polysaccharide या प्रोटीन की बनी होती है, जो कि loosely attach to the cell wall. Which of the following statement is incorrect of the capsule. तो कैप्सूल के रिगार्डिंग क्या है, तो कैप्सुलेटेड बैक्टीरिया जो होते हैं वो आपके वायरुलेंस फैक्टर के काम करते हैं, डिजीज कॉज करते हैं। तो ये पहला ऑप्शन जो है वो आपका ट्रू है। May potentially inhibit binding of the host कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन सही बात है, क्योंकि अगर, अगर, अ, होस्ट की कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स अगर उनको रिकॉग्नाइज कर लेगी तो उनको खत्म कर दिया जाएगा, क्योंकि उनको सर्वाइव करना है। तो यानी कि मुझे जो लगता है कि यहाँ पे ये ऑप्शन जो होगा वो आपका ट्रू होगा। Help the bacteria to evade the host immune system, यही तो कहानी हुई, कॉम्प्लीमेंट से बचाया तो इम्यून सिस्टम से वो बच गया, ये भी बात शुरू हो गई। It prevent the pathogen from acquiring nutrient, गलत बात भैया, उसको न्यूट्रिएंट चाहिए तो उसको न्यूट्रिएंट लेने से क्यों रोकेगा। तो बहुत आसान तरीके से आप इसको ट्रेस कर सकते थे, बट ठीक है, किया तो किया। इसके बाद सिडरोफोर्स आपने कहीं पर पढ़ा होगा तो आपको मिल जाएगा। सिडरोफोर्स एक टेक्निकल वर्ड होता है जो आपका structural diverse iron chelating molecules होते हैं, इनको हम सिडरोफोर्स बोलते हैं। बाकी ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इम्यूनोलॉजी से क्वेश्चन है, बस आप लोग देखते नहीं है, ठीक है, और फिर कहेंगे कि इम्यूनोलॉजी से क्वेश्चन ही सर इस बार ज्यादा नहीं आया, गिन के देख लेना। अभी ऑटो इम्यून से दो क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, उसके अलावा टी सेल बी सेल से क्वेश्चन थे, पैराटोप एपिटोप से था, और ये क्वेश्चन भी है, ये आपका पूछ रहा है which is the most common side effect of the beta lactam antibiotic. Beta lactam antibiotic कौन होगा? पेनिसिलिन होगा। पेनिसिलिन के इंजेक्शन से जो आपका सडन रिस्पॉन्स आता है, एक तरीके का आपका एलर्जी होता है, जिसको मैं क्या कहता हूँ, एनाफाइलेक्टिक शॉक कहा जाता है, ठीक है, स्पेलिंग पे मत जाना, ठीक है, एनाफाइलेक्टिक शॉक कहते हैं, तो यानी कि एलर्जिक रिस्पॉन्स। और ऑब्वियस सी बात है यार, कोई एंटीबायोटिक आपका दांत पीला कर देगा, हेडेक होने लगेगा, बाल टूटने लगेगा, सीधा आपको एलर्जी रिस्पॉन्स लगाना है। इसके बाद ये वाला क्वेश्चन भी आपने अगर इम्यूनोलॉजी भी नहीं पढ़ी है तो आपने ए, कोरोना के टाइम पे आपने सुना होगा, वहां से आप इसको सॉल्व कर सकते थे। Which one of the following term is use to describe the protection of a unimmunized individual based on immunization of a sufficient number of other number of the population. तो सपोज दैट अगर हम बड़े पॉपुलेशन में लगभग 75% लोगों को अगर मैं इम्यूनिटी प्रदान करा दूं बाहर से वैक्सीन के द्वारा, तो ऑटोमेटिक जब सत-, जब इनमें नहीं होगा तो 25% ऑटोमेटिकली सेफ हो जाएंगे। तो इसको हम क्या बोलते हैं, हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। और ये क्वेश्चन मैंने आपको लक्ष्य जेआरएफ टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, जो मैंने आपको महा रिवीजन कराया था इम्यूनोलॉजी का, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। Megakaryocyte are the major source of the किसके होते हैं, ब्लड प्लेटलेट्स के होते हैं, याद रखिएगा। प्लेटलेट्स आपकी जो होती हैं वो ट्रू सेल्स भी नहीं होती हैं, सेल की फ्रेगमेंट होती हैं। हो सकता है नेक्स्ट टाइम आपसे पूछे और उस पर्टिकुलर वीडियो में जाइएगा, वहां पे मैंने एक फिगर बना था क्यूबे का, उसी पर मैंने इंपॉर्टेंट भी लिखा था, ठीक है, तो याद रखिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, फिर इम्यूनोलॉजी का क्वेश्चन है, antigen binding site on the antibody is a formed primarily by, तो ये आपके वेरिएबल रीजन जो होते हैं और दोनों ही आपके हैवी और लाइट चेन दोनों पर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, heat and extreme pH cause denaturation या melting of the double helical DNA, बिल्कुल सही बात है, या तो उसको हीट कर दो या उसका एसिडिक पीएच कर दो तो वो डीनेचर हो जाएगा। और breaking of the covalent bond, गलत बात भाई, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के तरीके का आपका नॉन कोवेलेंट बॉन्ड है, तो यानी कि जो इसका राइट आंसर बनेगा A is a correct but R is the not correct, ठीक है, आसान क्वेश्चन मैं कहूंगा। इसके बाद इस क्वेश्चन पे जो वो बच्चों की क्वेरीज आ रही है, डाउट है, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चन में, बस थोड़ा सा ये शब्दों को अच्छा प्रयोग कर सकते थे। अब इसको समझिएगा। कह रहे हैं कि which one of the following is not true regarding phosphoenol pyruvate carboxykinase type of C four synthesis, मतलब कार्बोक्सीकाइनेस पे इतना मत जाइए, कुल मिला के फास्फोइनॉल पायरुवेट वाली जो सी फोर वाली कहानी होती है उसमें आपसे पूछ रहे हैं कि क्या नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे अगर मैं फिगर मैंने लगा दिया है, अगर आप इसको देखना चाहें तो सबसे पहले आपका फास्फोइनॉल पायरुवेट जो है वो सी ओ टू से रिएक्शन करके चार कार्बन कंपाउंड ऑक्सैलो एसिटेट बनाता है, ठीक है। अब एक ऑप्शन में आपका ऑक्सैलो एसिटेट लिखा हुआ है, ये formed both in the mesophyll to bundle sheath cell. अब ये थोड़ा सा ये पता नहीं क्या कहना चाह रहे हैं, मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है कि मीजोफाइल से बंडल शीथ सेल, कुछ क्लियर नहीं है, बट फिर भी हाँ ये बात सही है कि मीजोफाइल में ऑक्सैलो एसिटेट का फॉर्मेशन होता है, तो मैं इसको मतलब 75% मैं इसको ट्रू मानूँगा। इसके बाद कह रहा है कि malate is transported from mesophyll से बंडल शीथ सेल, बिल्कुल सही बात है, ये आपकी मीजोफाइल है, ये आपकी बंडल शीथ सेल है, मैलेट जो है वो आपका ट्रांसफर हुआ है, तो इस ऑप्शन में कोई दिक्कत नहीं है, हंड्रेड परसेंट ट्रू है। इसके बाद aspartate is transported from mesophyll से बंडल शीथ सेल, ये भी सही है, ये मैंने एक बुक का एक्सप्लेनेशन लगा दिया है। एक्चुअल में यहाँ पे इस लाइन में आपको दिखने को मिल जाएगा कि जो आपके चार कार्बन कंपाउंड या तो मैलिक एसिड होगा या एस्पार्टिक एसिड होगा, ये दोनों या तो वो मैलेट के फॉर्म में ट्रांसफर होगा या तो फिर वो आपके एस्पार्टेट के फॉर्म में होगा। तो ये भी बात सही है कि एस्पार्टिक एसिड के फॉर्म में भी वो ट्रांसफर होता है। और alanine is transported from bundle sheath cell to the mesophyll, तो ये मुझे नहीं मिला है और मेरी जानकारी में भी इस फिगर में भी जो आपका डायग्राम है और कहीं पर मैंने एलानिन का नाम मैंने मतलब मेरी बेस्ट ऑफ से मैंने नहीं देखा है, सुना है, ठीक है। तो alanine is transported from bundle sheath से मीजोफाइल नहीं होता है। बाकी अगर आपको ये कोई बहुत ज्यादा अगर आप इस पे डाउट है तो प्योर बॉटनी की बुक्स में जाके देख लीजिए, अगर आपको ये कहीं मिलता है रेफरेंस तो आप इस पे चैलेंज कर सकते हैं। बट मोटा मोटा चूंकि ये सी फोर पाथवे था, यहाँ पे चार कार्बन वाली स्टोरी चल रही थी और एलानिन जो होता है ये आपका एक अमाइनो एसिड है जो कि आपका शायद एक कार्बन का ही है, ज्यादा इसमें कार्बन भी नहीं है, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से ये फॉल्स है, ठीक है। तो इसके कंपैरिजन में ये फॉल्स हो जाएगा, तो मुझे इस ऑप्शन में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसको आप एक बार देख सकते हैं कि क्या इसमें कहानी बन रही है, बट मेरे हिसाब से इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो not true पर मेरे हिसाब से एलानिन वाला कहानी आपका सही बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। एपोप्टोसिस का भी मैंने एक लेक्चर पढ़ाया था, एपोप्टोसिस का वीडियो बना है, इंट्रिंसिक एपोप्टोटिक पाथवे जो प्राइमरीली रेगुलेटेड बाई, तो ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है जहां पे आपका साइटोक्रोम सी निकलता है, उसके बाद एपोपोटोसोम एक कॉम्प्लेक्स बनता था, ये आपका आंसर हो जाएगा। लास्ट में मैंने एक आपको ये भी पढ़ाया था कि कैंसरस सेल्स वगैरह में क्या होता है कि cell primarily produce energy through mitochondrial oxidative phosphorylation, लेकिन कैंसरस सेल्स जो होती हैं वो प्रोड्यूस करती हैं high rate of glycolysis followed by lactic acid का फर्मेंटेशन करती हैं even in the presence of the abundant oxygen. क्यों करती हैं? क्योंकि उसका जो इफेक्ट होता है, मतलब ये पर्टिकुलर आपका जो फिनोमिना होता है इसको हम वर्बर्ग इफेक्ट कहते हैं, ठीक है।
तो ये क्वेश्चन भी आप कर सकते थे। इसके अलावा ये भी मैं कहूँगा कि आपका इम्यूनोलॉजी का क्वेश्चन है, और या इसके अलावा आपको मैंने पढ़ाया था कि haemolytic disease of a newborn develop from maternal IgG antibody से फीटल में ट्रांसफर होता है, डिस्ट्रॉय कर देता है आरबीसी को, तो क्या कहते हैं, ये आपका एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस होता है। तो ये भी क्वेश्चन आपका करने वाला था, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ये भी क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है, मैं कहूँगा थोड़ा सा उतनी सही बातें तो ये नहीं कह पा रहे हैं इस क्वेश्चन के माध्यम से, बट जो इसका राइट आंसर बनेगा, मतलब इसमें भी कोई आपको चैलेंज करने की बात नहीं है कि वाई प्रोजेस्ट्रॉन ओनली कॉन्ट्रासेप्टिव, मतलब केवल प्रोजेस्ट्रॉन युक्त contraceptive are not recommended as a emergency contraceptive, ठीक है। पोस्ट क्वाइटस इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव जो आपके अर्ली कॉन्ट्रासेप्टिव होते हैं, शायद 72 आवर के पहले जो लिया जाता है उसको अर्ली कॉन्ट्रासेप्टिव कहते हैं, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव कहते हैं। तो इसका जो ड्रॉबैक होता है, तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोजेस्ट्रॉन ओनली कॉन्ट्रासेप्टिव है, हायर फेलियर रेट, गलत बात, प्रोजेस्ट्रॉन ऐसा कोई मतलब नहीं है, अगर आप फेलियर रेट में जाएंगे तो आपको बहुत सारे मेथड मिल जाएंगे कॉन्ट्रासेप्टिव के जिनका फेलियर रेट ज्यादा होता है, ठीक है। और वो आप मेरे लेक्चर में भी जाके देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने शायद एक लेक्चर लिया था रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। उसके अलावा progesterone act on reproductive tract as a whole, progesterone make the reproductive tract inhospitable for sperm and any fertilized oocyte. लेकिन जो इसका जो सबसे बढ़िया और सबसे बायोलॉजिकल जो राइट आंसर बनेगा वो progesterone may not block follicle development या ओव्यूलेशन। तो ये क्या होता है कि आपका जो प्रोजेस्ट्रॉन केवल होता है ये ओव्यूलेशन को नहीं ब्लॉक कर पाता है, इसीलिए हमको इसको जो देना होता है वो एस्ट्रोजन के कॉम्बिनेशन में देते हैं, ठीक है। तो यानी कि इसका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। बट हाँ, फिर भी मैं ये जरूर कहूंगा कि थोड़ा सा इस क्वेश्चन को और अच्छे से फ्रेम कर सकता था डीबीटी। तो यहाँ तक कहानी हो गई है, तो यानी कि अब मैंने लगभग क्वेश्चंस मैंने डिस्कस कर दिए हैं और मेरे हिसाब से मुझे कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं लग रहा है जो आपका चैलेंजिंग करने वाला था, ठीक है। और बाकी जेआरएफ पे बताइए का। और रही बात अगर आपको कोई, हाँ एक चीज मैं कहूंगा, अगर आपको कोई क्वेश्चन आपके सेक्शन ए वाले क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल्स वाले क्वेश्चन है, रीजनिंग वाले क्वेश्चन है, ठीक है, अगर आपको लगता है तो वो आप देख सकते हैं, क्योंकि मेरा थोड़ा सा बिजी शेड्यूल है, थोड़ा सा मैं लिटिल बिट बिजी हूँ और दो सौ न-, दो सौ मतलब जो चार्ज है, ठीक है, उसको देख लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि वो क्वेश्चन आपका सही हो सकता है, उससे आपकी मेरी डिसाइड हो रही है, ठीक है, तो वो क्वेश्चन पे आप चैलेंज करने जा सकते हैं। मेरे तरफ से जो बायोलॉजी का पार्ट था जो मैंने कराया था वो मैंने यहाँ पे आपको क्लेरिफाई कर दिया है। दो चार क्वेश्चन जो आपको डाउट थे जी प्रोटीन्स वाले, सी फोर साइकिल वाले, उन सब चीजों को मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी क्वेश्चन पेपर अच्छा था, कट ऑफ के लिए भी आपको एक सेपरेट वीडियो आराम से मैं दूंगा, तो हड़बड़ाना नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.